Hello everyone, this is Krishna and I welcome to you VidyaPath Education. आज की इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा b.com fifth semester के MACROECONOMICS के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। ठीक है, आपको जो भी क्वेश्चंस मैं यहाँ देने वाला हूँ वो मैंने अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर के बेसिस पे मैंने उसको निकाला है। ठीक है, आप लोगों की तैयारी I hope कि अच्छी चल रही होगी। फिर भी अगर आपके पास टाइम मिलता है तो आप कोशिश करिए कि इन क्वेश्चंस को, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको एक बार रिवाइज कर लीजिए और अच्छे से इसको प्रिपेयर कर लीजिए। रिवाइज करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप सिंपली पेन और कॉपी उठाइए, क्वेश्चंस को पढ़िए एक बार और पढ़ने के बाद उसको लिखने का प्रयास करिए। ठीक है, आप ये मान के चलिए कि आप एग्जाम हॉल में बैठे हैं और आप टाइम देख करके, टाइमर लगा करके कोशिश करिए कि विद इन टाइम आप क्वेश्चंस के आंसर लिख पाए। कंटेंट आप अच्छे से पढ़ लीजिए। और इस वीडियो में मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करूंगा जो मेरे हिसाब से आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ठीक है, मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस को देखा, समझा और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस के ट्रेंड्स मैंने चेक किए, तो मुझे ये लगा कि ये क्वेश्चन जो मैंने आपको इस पीपीटी में दिए हैं और इसके नोट्स जो आपको पीडीएफ में मिलेंगे, उसमें ऐसे ही क्वेश्चंस को मैंने डाला है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जिनके आपके एग्जाम में आने के 100% चांसेस हैं। दूसरी चीज़, मैं यहाँ कोई ऐसा क्लेम नहीं कर रहा हूँ कि ये क्वेश्चन पेपर बिल्कुल वही है जो लखनऊ यूनिवर्सिटी में आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मैंने अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस आप लोगों को दिए हैं जो आप देख सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपके पास इन क्वेश्चंस को तैयार करने के बाद भी कुछ टाइम बच जाता है तो आप उस टाइम को अपने बुक को ही देंगे। कोशिश करेंगे कि आप कुछ ऐसे क्वेश्चंस को भी तैयार करें, कुछ ऐसे शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चंस को भी देखें जो ज़रूरी है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कौन से क्वेश्चंस हैं। तो यहाँ पर MACROECONOMICS की बात की गई है। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे सामने है वो है explain the concept of macroeconomics, discuss its scope. यहाँ पर आपको बृहद अर्थशास्त्र या सम्मिश्र अर्थशास्त्र की परिभाषा देनी है। परिभाषा के साथ साथ यानी डेफिनेशन आपको देनी है। डेफिनेशन के साथ साथ आपको उसका स्कोप बताना है, उसका एरिया बताना है, वर्किंग एरिया क्या है। मैंने आपको इससे पहले भी बता रखा है कि इस पर मैंने एक वीडियो भी बना रखी है जिसका नाम है MACROECONOMICS and MICROECONOMICS. दोनों के बीच का डिफरेंस समझाया है, दोनों का वर्किंग एरिया बता रखा है। आप उस वीडियो को देख लीजिए। एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जितनी भी वीडियोस मैंने इसमें से अधिकतर वीडियोस बना रखी हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एक एक करके, तो आप लोग उस वीडियोस को जा करके देख लीजिएगा और अपने क्वेश्चंस को तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पर पहले क्वेश्चन में आपको MACROECONOMICS बताना है, उसके बारे में डेफिनेशन देनी है एटलीस्ट दो लोगों की।
उसके बाद आपको उसके स्कोप के बारे में बताना है, 2-3 पॉइंट अगर आप चाहें तो उसका नेचर बता सकते हैं कि कैसा नेचर है, और फिर आपको ब्रीफली एक्सप्लेन करना है कि उसका स्कोप कैसा है। ध्यान रहे इन सारे क्वेश्चंस का आंसर जो लॉन्ग में है, ये सारे लॉन्ग क्वेश्चन है, इन सारे क्वेश्चंस का आंसर एटलीस्ट आपको 250 वर्ड्स में देना है। कितने वर्ड्स में देना है? 250 वर्ड्स में देना है। तो इस बात का ध्यान रहे कि 250 वर्ड्स में आपको इनका आंसर देना है। और सेकंड क्वेश्चन अगर हम देखें तो लिखा हुआ है what is mean by the circular flow of income, यानी कि आय के चक्रीय प्रवाह को क्या कहते हैं या क्या होता है वो। तो ये क्लास में मैंने आपको पढ़ाया है, इस पे वीडियो नहीं है, लेकिन क्लास में मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया है। डिस्कस इट्स इंपॉर्टेंस, आपको इसका इंपॉर्टेंस बताना है कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम हमने जो पढ़ा उसका क्या यूज है। I hope कि आपको याद होगा, इसमें 2 सेक्टर मॉडल, 3 सेक्टर मॉडल और 4 सेक्टर मॉडल मैंने आपको बताए थे, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है what do you mean by the national income, explain its aggregate to measure it. आप राष्ट्रीय आय से क्या समझते हैं, इसको इसके मापक समग्र का वर्णन कीजिए। यहां ध्यान रखिएगा what is aggregate, aggregate का मतलब आपको इसमें क्या बताना है, जीएनपी, जीडीपी, एनएनपी, ठीक है, एनडीपी, ये जो चार फैक्टर्स हैं, और ये चारों फैक्टर्स किस पे होते हैं, एक होता है आपका मार्केट प्राइस पर और दूसरा आपका होता है फैक्टर कॉस्ट पर। तो इन चारों के बारे में आपको बताना है कि कौन कौन से aggregates हैं। और एनएनपी एट एफसी को आप national income के तौर से भी जानते हो, ये बात मैंने पहले क्लास में भी बताई है और इस पर एक वीडियो भी बना रखी है aggregates ऑफ national income, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगला है what do you mean by consumption function, इसका भी वीडियो आप लोगों को बनाया है, देख लीजिएगा, ठीक है। इसका भी वीडियो आप लोगों को बनाया है, इसको भी देख लीजिएगा कि उपभोग फलन से आप क्या समझते हैं। What are the various factors influencing consumption function. अब कंफ्यूज मत होना कि कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो Consumption Function पे इफेक्ट डालते हैं। अल्टीमेटली आपसे पूछा जा रहा है कि उपभोग पर, किसी इंसान के कंजम्पशन पे कौन कौन से फैक्टर्स इंपैक्ट डालते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे उसके income, relative goods and services के प्राइस, ठीक है, उस गुड्स का प्राइस, ये सारी चीजें उसके कंजम्पशन पे इफेक्ट डालती हैं। तो ये वही वेरियस फैक्टर्स होंगे जो उसके कंजम्पशन पे इफेक्ट करेंगे और Consumption Function पे भी, ठीक है। बात समझ में आ गई? आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा डिस्क्राइब सेज लॉ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको जरूर पढ़ के जाना। Say's law of market, examine its validity. आपको ये बताना है कि जो से का लॉ था, supply creates its own demand, ये मैंने पढ़ाया होगा ना कि supply creates its own demand, याद है, supply creates its own demand, ठीक है।
पूर्ति अपनी मांग स्वयं पैदा कर लेती है। ये जो कोट है ये जेबीसी का है। तो जेबीसी का लॉ क्या है इसको आपको ध्यान से पढ़ के जाना है। मार्केटेबल लॉ जो है इनका, इस पूरे लॉ के बारे में आपको सब कुछ पढ़ के जाना है। जैसे कि इसका स्टेटमेंट क्या है, अगर हम बात करें कि इसका स्टेटमेंट क्या है तो स्टेटमेंट आपको पढ़ के जाना है। दूसरा आपको पढ़ के जाना है इसका, फिर आपको एक्सप्लेनेशन करना है। एक्सप्लेनेशन करने के बाद इसका ग्राफ बनाना है, जो अगर ग्राफ है तो ग्राफ का यूज़ करेंगे आप। उसके बाद आपका इसका क्रिटिसिज्म देना है, आपको क्या देना है, क्रिटिसिज्म देना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको, और ये लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर तैयार करना है, ठीक है। याद समझ में आ गया ना। तो जेबीसी के बारे में अच्छे से पता कर लीजिएगा जेबीसी का लॉ क्या है। आगे बढ़े, सिक्स क्वेश्चन है हमारा, what is saving function. इसके ऊपर भी मेरी एक वीडियो बन चुकी है, याद रखना, इसके ऊपर भी एक वीडियो बना चुका हूँ, आप जा करके देख लीजिएगा। उसमें अगर आप ध्यान ना हो तो उसके थंबनेल में आपको तराजू बना हुआ दिखेगा, ऐसे करके एक तराजू बना हुआ है, उस पर आप देख लीजिएगा, वो तराजू वाली वीडियो यही है थंबनेल। Saving Function के बारे में आपको लॉन्ग में पढ़ के जाना है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये शॉर्ट में भी पूछा जाता है और लॉन्ग में ही पूछा जाता है, ठीक है। इसके साथ ही साथ एक और फंक्शन है जिसे हम कहते हैं Saving Function के साथ है Consumption Function. कौन सा फंक्शन है? Consumption function. Consumption function की भी वीडियो मैंने बना रखी है, उसको भी जाके देख लेना, और दोनों के बीच में रिलेशन क्या है उसकी भी वीडियो बनी हुई है। अगला है explain the circular flow of income in four sector model. ध्यान रखना, फोर सेक्टर मॉडल में आपको सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के बारे में बताना है, ठीक है। तो फोर सेक्टर मॉडल को आप क्या कहते हो? ओपन इकोनॉमी भी कहते हो, याद रखना ओपन इकोनॉमी भी कहते हो। लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को क्लास में यही पढ़ाया था, ठीक है। तो फोर सेक्टर मॉडल में सर्कुलर फ्लो कैसे बनता है डायग्राम से समझाना है। वो डायग्राम याद है आपको? हाउस होल्ड होता है वो इधर होता है, फर्म इधर होती है, गवर्नमेंट इधर, बैंक इधर होता है, गवर्नमेंट इधर होता है, फॉरेन सेक्टर इधर होता है। ये सारी चीजें आपको बतानी है डायग्राम के थ्रू, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। What is the relationship between the marginal efficiency of capital and marginal efficiency of investment. अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक Consumption Function होता है, एक सेविंग फंक्शन होता है, एक इन्वेस्टमेंट फंक्शन होता है। अब इन्वेस्टमेंट फंक्शन का ये क्वेश्चन है और इसे लॉन्ग में तैयार करके जाना है कि सीमांत पूंजी की दक्षता क्या है और निवेश की सीमांत दक्षता क्या है, ठीक है, समझ में आ गया। अगला है आपका जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है वो है ISLM theory. Theory के बारे में पूरा आपको पढ़ के जाना है। ISLM theory अगर आप अच्छे से तैयार करके लॉन्ग में जाओगे तो एटलीस्ट इससे दो शॉर्ट आपके आराम से फंस जाएंगे, ठीक है, समझ में आ गई बात। ISLM theory जो है आपकी इंपॉर्टेंट थ्योरी है, ये हर साल पूछी जाती है, तो इस बात का ध्यान रखना कि ISLM theory को लॉन्ग में तैयार करना, जिससे आपके 2-3 शॉर्ट आराम से इसके कवर अप हो जाएंगे आपके। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 है explain the different phases of trade cycle. Trade cycle के डिफरेंट फेजेस के बारे में आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। ट्रेड साइकिल का डिफरेंट फेज होता है ना, ऐसे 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 चलता है, रिसेशन आती है, एग्रेशन आता है, ये सारी चीज़ें। तो आपको ट्रेड साइकिल का ये डिफरेंट फेज पता होना चाहिए, कौन कौन से फेज में बांटा गया है इसको, और उसको आपको पढ़ के जाना है अच्छे से। ये सारे लॉन्ग क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ मैं।
अगला है आपका 11 number question, what is inflation. आपको इन्फ्लेशन बताना है, होती क्या है, मीनिंग बताना है, टाइप बताना है और मेजरमेंट। ये क्लास में मैंने आपको कई बार बताया है इन्फ्लेशन के बारे में। तो इन्फ्लेशन में मीनिंग आपको पता होनी चाहिए, कितने टाइप होते हैं। बेसिकली दो टाइप ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एक तो आपको ग्राफ पड़ा होगा जिसमें कहेगा दौड़ती हुई, फिर सरपट भागती हुई, ऐसे करके क्रीपिंग, ये सब नहीं, वो तो नॉर्मली है ही है। एक होती है कॉस्ट पुश और एक होती है डिमांड पुल। ये दोनों इन्फ्लेशन आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ के जाना टाइप में, और इसके मेजरमेंट्स कैसे हैं, ठीक है। आगे, what is the Hicks and Keynes model of business cycle. Business cycle जो अभी मैंने बताया ना, ये बिजनेस साइकिल, इसमें एक कीन्स और हिक्स, एलन हिक्स का एक मॉडल दिया था उन्होंने। वो दोनों मॉडल क्या है, ये दोनों कीन्स का और इसका पढ़ के जाना है आपको, याद रखना है। ये एटलीस्ट 300 वर्ड्स में आंसर होने चाहिए इनके, 200-250 से 300 वर्ड्स में इनके आंसर आपको देने हैं। अब हम बात कर लेते हैं शॉर्ट नोट की। शॉर्ट नोट कौन कौन से हैं? सबसे पहला याद रखना है, इन शॉर्ट नोट के अलावा भी आपको कुछ ऐसे शॉर्ट नोट पढ़ने हैं, ठीक है। ये टिप्पणी होगा, गलत हो गया है, चलो आगे बढ़ते हैं। What do you mean by green accounting. Green accounting क्या होती है, इसके बारे में अच्छे से पढ़ के जाना है, ये आप national income अकाउंटिंग वाले चैप्टर में ही मिल जाएगा, ठीक है। अगला, what is paradox of thrift. इस पे मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लाने ही वाला हूँ, वो वीडियो बहुत जल्दी ही आपको मिल जाएगी, तो जल्दी से आप लोग वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। ये बहुत शॉर्ट में है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट है और एक है वेजेस, ठीक है, वेज रेट का, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है लिमिटेशन ऑफ MACROECONOMICS, ठीक है। ये माइक्रो नहीं है, यहाँ गलती से टाइप हो गया माइक्रो, ये MACROECONOMICS की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये MACROECONOMICS है। MACROECONOMICS की लिमिटेशन क्या है, कौन कौन से ऐसे एरिया हैं जहां MACROECONOMICS का यूज नहीं किया जा सकता या कहां कहां नहीं कर पा रहे हैं, तो ये दोनों ड्रॉबैक हैं। अगला है आपका what do you mean by the national income accounting. अभी मैंने पीछे ग्रीन अकाउंटिंग पूछा था, अब national income अकाउंटिंग के बारे में पूछ रहा हूँ कि national income अकाउंटिंग से आप क्या समझते हैं। याद रखना शॉर्ट के जितने भी क्वेश्चन होंगे उनके आंसर आपको 100 वर्ड्स में देने हैं, ठीक है। 100 वर्ड में आपको शॉर्ट का आंसर देना है, 100 से 150 तक जा सकता है आपका, याद रखना। Brief explanation of Keynesian theory of income and employment, ये पता होगा आपको, ठीक है। इनकम और एम्प्लॉयमेंट की ब्रीफ एक्सप्लेनेशन देना, ये नहीं कि इसको 300 ही है, ये शॉर्ट है, इसका मतलब 100 से 150 के बीच में पूरा समराइज वे में बता देना है। अगला है Fisher equation of quantity theory of money. Quantity theory of money में फिशर की इक्वेशन याद होगी, PV equal to MV करके जो इक्वेशन थी, ये इक्वेशन आपको याद रखनी है। और इस इक्वेशन को ही सिर्फ नहीं लिखना है, इस इक्वेशन के बारे में बताना है, P का मतलब, V का मतलब, M का मतलब, V का मतलब, ये सारी चीजें आपको बतानी है। तो इतना समझ में आया, आगे बढ़ते हैं। Discuss the concept of multiplier. गुणक क्या होता है, मल्टीप्लायर क्या होता है, इसको आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। अगला क्या है, ISLM curve slope properties. मैंने कहा था ISLM theory अगर अच्छे से पढ़ोगे, जैसे कि आपने अगर माइक्रोइकोनॉमिक्स में जब आप फर्स्ट सेमेस्टर में थे तो आपने MACROECONOMICS पढ़ी थी, उसमें आपने पढ़ा होगा INDEFFERENCE CURVE का जो प्रॉपर्टीज़ थी, वैसे ही ISLM की प्रॉपर्टीज़ होती है। आपसे पूछा जाएगा ISLM positive और नेगेटिव स्लोप के क्यों होते हैं, ऐसा क्यों देखने को मिलता है, तो अगर आपने ISLM अच्छे से तैयार किया तो आपके ISLM के कर्व भी तैयार हो गए, ठीक है। अगला है आपका what is demand pull. मैंने कहा था इन्फ्लेशन अच्छे से पढ़ना, Demand pull inflation and cost push inflation क्या होती है। डिमांड की वजह से जो इन्फ्लेशन आती है उसे डिमांड पुल इन्फ्लेशन, और जो कॉस्ट की वजह से आती है वो कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। लेकिन दोनों में क्या रीजन है, यही लिख के नहीं आना है कि बस डिमांड की वजह से आ रही है, रीजन पता होनी चाहिए कि कैसे कॉस्ट इन्फ्लेशन को जन्म दे दे रही है, ठीक है। अगला, what do you mean by the fiscal policy. दो पॉलिसी पढ़ी है, मॉनेटरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी। इसको गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्न करती है, और मॉनेटरी पॉलिसी को Rbi गवर्न करता है, ठीक है। कौन गवर्न करता है, Rbi गवर्न करता है। तो फिस्कल पॉलिसी होती क्या है ये बताना है आपको। फिर अगला है role of fiscal policy in developing economy. Developing यानी कोई जो डेवलप कर रही है इकोनॉमी, उनमें क्या रोल अदा करती है फिस्कल पॉलिसी। याद रखना फिस्कल पॉलिसी और आपका मॉनेटरी पॉलिसी ये दोनों मिल करके किसी कंट्री को आगे बढ़ाने का काम करती हैं। तो इसमें फिस्कल पॉलिसी का क्या रोल होता है जब कोई डेवलपिंग कंट्री के बारे में बात हो रही हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो लास्ट है आपका शॉर्ट नोट, वो है characteristic of business cycle. Characteristic of business cycle, business cycle की जो कैरेक्टरिस्टिक है, इसकी एक कैरेक्टरिस्टिक होती है, इसका एक नेचर होता है, एक पथ होता है जो फॉलो करता है, वो क्या नेचर है वो आपको पता करके बताना है, ठीक है। तो कैरेक्टरिस्टिक आपके बुक में मिल जाएगी, ये कुछ इंपॉर्टेंट थे। यहाँ पर आपको ये समझने को आ गया कि आपको कितने लॉन्ग, तो मैं यहाँ फिर से बता दे रहा हूँ, जितने भी लॉन्ग हैं इनको आपको एटलीस्ट 300 वर्ड्स में तैयार करना है। और शॉर्ट की अगर हम बात करें तो शॉर्ट नोट अगर आ गया तो वो 100 से 150 वर्ड्स के बीच में होना चाहिए, दोनों वर्ड्स की बात हो रही है, ठीक है, शब्दों में आंसर देना है। I hope कि आपको वीडियो समझ में आ गई। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। और मेरी एक हम्बल रिक्वेस्ट रहेगी कि आप कोशिश करिए कि इस वीडियो का लिंक अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगा लीजिए, जिससे आपके दोस्त भी इसको देख सके और उनकी भी हेल्प हो सके, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, जल्दी ही आपके लिए नई वीडियो लेके आऊँगा। जो मैंने आपको बताया कि इसमें बहुत सारी वीडियोस जो मैं बनाने वाला हूँ वो मैं बना रहा हूँ, ठीक है। अभी वो रनिंग कंडीशन में है, तो अब मैं जल्दी ही मिलूंगा आप सबसे, ठीक है। God bless you all, thank you so much.